UPPSC ने शासन को भेजा सिलेबस संशोधन का प्रस्ताव। जी हाँ, आयोग के पास APS के 250 पद हैं जिस पर भर्ती होने वाली है। यहाँ पर पूरी अपडेट हम आपको बता देते हैं कि ये 250 पदों पर भर्ती प्रक्रिया आयोग कब शुरू करने वाला है। उत्तर प्रदेश सचिवालय, लोक सेवा आयोग और राजस्व परिषद में अपर निजी सचिव यानी APS भर्ती की तैयारी जो भी अभ्यर्थी कर रहे हैं उनका इंतज़ार जो है वो पूरी तरह से समाप्त होने वाला है, क्योंकि आयोग APS के 250 पदों पर पाठ्यक्रम में संशोधन करने के बाद शासन को उसने आदेश भेज दिया है। उसके संशोधन के बाद तुरंत 250 पदों के लिए इस भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाएगा। हालांकि 2013 में 176 पदों पर यह भर्ती आई थी जो कि अभी तक पूरी नहीं हुई है, लेकिन ये भर्ती पूरी होने की संभावना है क्योंकि चुनावी वर्ष है। लिखित परीक्षा और शॉर्ट हैंड के आधार पर इस पद के लिए सिलेक्शन किया जाता है और यहाँ पर आप आवेदन करने के लिए आप अगले महीने से इसमें आवेदन भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर जो मीडिया प्रभारी पुष्कर श्रीवास्तव का कहना है कि APS के लगभग 250 पदों का अधियाचन आयोग के पास है। पाठ्यक्रम संशोधन की मंजूरी शासन से मिलने के बाद चयन प्रक्रिया तुरंत शुरू कर दी जाएगी, ऐसा बताया गया। यानी ये प्रक्रिया जल्द ही शुरू होने की संभावना है, ऐसी अपडेट है। तो जो भी अभ्यर्थी से संबंधित तैयारी कर रहे हैं वो तैयारियां शुरू कर दें, जल्द ही इसका विज्ञापन आपको देखने को मिलेगा। ऐसी ही लगातार अपडेट्स देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें।